आग्रा में यमुना का जल स्तर बढ़ने से लोग परिशान मंदिर से लेकर शम्शान तक सब यमुना के पानी में डूबा बाना मिना बालिक लड़की के साथ गैंग रेप अगवा कर ले गया पड़ोसी युवक पहले से मौजूद थे तीन युवक सहरनपूर बेहट में नदी पार करते डूबा एक युवक मौट पुलिस ने शेफ को कबजे में लेकर पोस्ट मौटिम पिले भीगा सहरनपूर में दहरादून अंबाला हाईवे पर भीश और सड़क हाकसा ट्रक में टकर लगने से गाड़ी में लगी आग चार लोग जिन्दा जले मौके पर मौट सहरनपूर में स्वागत इवं अभिनंदन सम्हारों का आयोजन रास्टरी गोजर स्वाभिमान संगर्श समीती ने किया आयोजन नमस्कार आज की खबर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साज शिक हाम है रोतरा रुख करते हैं उतरप्रदेश की खबरों की ओर से पहले एक नज़र इस वक्ती बड़ी खबरों पर आगरास से बड़ी खबर सामने आ रही है जहां युवक की हत्यकर पेका ग्याश्या वो बड़ी खबर आपको उता रहे है जहां युवक का शम मिलने से छेत्र में फैली संसनी गरदन औ पेट में धारदार वस्तू से वार कर हत्या की गई बीती शाम खाना खाने के बाद से गायब थामरितक बड़ी खबर आपको उता रहे है थाना डॉंकी छेत्र के कुंडोल का मामला बताया जो आ रहा है यह बड़ी खबर सामने आ रही है जहां युवक का शम मिला है आगरा खाना खाने के बाद से गायब था युवक कि ग्राम पंचा तो डड़ी मिली है यह मेरे गाउं के सावकार के बेटी है रोई थोर्क बड़ी और यह जो गटना हुई है बहुत ही दुखत गटना है कुछ लोग इसके जो साथ पर रहते हैं उनके पताजी ने बताया है कुछ खाना खाने के बाद से युवक का अता पता नहीं चल पा रहा था तो वहीं आज युवक का शव मिला है अमरोहा से बड़ी ख़बर सामने आ रही है जहां अमरोहा नगर पुलस ने किया अंतराजी चरस तसकर अरेस्ट बड़े पैमाने पर करता था चरस की तसकरी आरोपी जिशान से आधा सीलो चरस बरामत की गई है दिली यूपी समेत काई राज्यों में करता है तसकरी आरोपी जिशान पर 20 से अधिक मुकंद में दर्ज है हिस्ट्री शीटर गुंड़ा एक्ट में वांचित था आरोपी नगर पुलस ने अंतराजी चरस तसकर को आरेस्ट किया है वही चंद्वाली से बड़ी खबर सामने आ रही है जोहां आठ एनम को नियुक्ती पत्र मिले है डियम दिखिल दीका राम ने सौपा नियुक्ती पत्र बड़ी खबर आपको उता रहे है जोहां नियुक्ती पत्र मिलने से एनम के चेहरे के लिए बड़ी खबर ये सामने आ बड़ी खबर ही आपको बता रहे है जोहा जीरम ने निश्था के साथ कारे करने का सुझाओ भी दिया है मत्रा से बड़ी खबर सामने आरी जोहा ततकालीन और वर्तवान ACMO पर एक्शन ही अगया है सेस्टी आक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करने के आदेशों दिये गया है प्रेम दीप हॉस्पिटल की जाच में दोश्यों को बचवाने पर एक्शन ही अगया है मत्रा के ततकालीन ACMO डॉक्टर विमल उपाद्याय और वर्तमार में तैनाद ACMO डॉक्टर अस्रोट कुमार पर सेस्टी आक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करने के आदेशों दिये गया है प्रेमदीप हॉस्पिटल की जाच में दोश्यों को बचवाने पर मुकदमा दर्ज करने के आदेशों दिये गया है प्रेमदीप हॉस्पिटल के सच्चाल डॉक्टर तरुल गुपता और डॉक्टर शिल्पी पासरल सहित एक आशकार कत्री पर भी से एक्सटी एक्ट लगा है आपको बता देखिए अब आगे मुकदमा दर्ज करने के आदेशों दिये गया है रोकते खबरोखियों रागरा में यमुना का च्वाल स्थाल लगातार बढ़ने से जन जीवन अस्तिवियस्त हो गया है हाथनी कुंड से छोड़े गए पानी से आगरा में जल भरा हो गया है मंदिर से लेकर शमशान तक सब यमुना के पानी में डूब गए है यमुना में अचानक एक साथ बढ़े पानी से परिशानिया बढ़ गई है हालातों को देखते हुए आगरा का प्रिशासन और NDRF की टीम तैयारिया कर रहा है आप जन मानस को कोई परिशानी ना हो इसके लिए आगरा का प्रिशासन मुस्ताइद है आपको बता दे यमुना नेधिका जोलिस्तर अब 499 फिट तक पहुँच गया है ये मिट डिंजर लेवल है ताजमहल का दशहरा घाट दाऊ दयाल मंदर परिसर पानी से लबालब भर गया है बांधा से नावालिक लड़की के साथ ग्यांगरिप का मामला सामने आया है पूरा मामला बाना शहर कोतवाली के गाउं से साबने आया है जहां नाबालिक 13 जुलाई को घर के बाहर खड़ी थी तब ही पड़ोसी यूवक आया और मू दबा कर उसे अपने साथ ले गया जहां तीन लोग पहली से मौझूद थे जहां चारों ने बारिवारी दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया नाबालिक की शुकायत पर पलस ने संगीन धाराओं में फयार दर्च कर आरोपियों के तलाश शुरू करती है तो अगवाकर पड़ोसी यूवाक अपने साथ ले गया था नाबालिक के साथ गैंग रेप का मामला सामने आया बाना से जहां यूवाक पड़ोसी यूवाक नाबालिक को घर की पाहर खड़ा देख मू दबा कर अपने साथ ले गया और जिस जगा ले गिया वहाँ पे तीन आरोपी पहले से मौजूद थे और चारों ने इस गैंग रेप को अंजाम दिया है तो वही नाबालिक की शिकायत पर पुलिस ने संगीन धाराओं में फाई यार दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है तो बांदा से ये मामला सामने आया है नाबालिक लड़की के साथ गैंग रेप का मामला सामने आया है जोहाँ इसकी खबर नाबालिक ने अपने परिजनों को दी उसके बाद परिजनों के साथ ये मामला लेकर सभी थाने पहुचे और वहाँ पे नाबालिक पीड़ता ने पर साती नदिया उफान पर आ गई है जिसके चलते नदी पार करते हुए एक यूवक की टूबने से मौत हो गई घटना की सूचिना मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने शर्फ को कबजे मिले कर पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया है यूवक की मौत की खबर मिलते ही मृ मौके पर पहुची था ना रामपुर मनिहारन पुलिस फोरेंसिक टीम और फायर ब्रिगेट की टीम ने आग को बुझाया और गाड़ी को कबजे मिले कर आगे की कारेवाई की सहरनपूर में दिली रोड स्थित बैंकुर्ट हॉल में रास्ट्रे गुर्जर स्वाभिवान संगर्शी समीती ने स्वागत एवं अभिनंदन सम्हारों का आयूजन किया जिसमें मुख्य आतिति के रूप में पहुचे रास्ट्रे गुर्जर स्वाभिवान संगर्शी समी कि देखिए पहले तो यह जो साहरणपूर गूजर गड़ के नाम से याना राता है आज हमारे समाज ने जो मुझे यहां बुला के सम्मान किया चाहे मुस्लिम गूजर हो चाहे हिंदि गूजर हो सबका दिल की गहराईयों से बहुत-बहुत श्वागत करता हूं अभिनंदन क करता हूं और जो आपने मुझे में उम्मीद जगाई है जो आपने मुझे समाज के कारिय करने के लिए चुमा है मैं आपके सामने कह रहा हूं जहां समाज को जवर्ट पड़ेगी पूरे देश के अंदर कसमीर से करन्या गुमारी तक आपकी लड़ाई हो चाहे इतिहास का म जहने वाली मृतक रिजवान के मातपिता ने नियाए पाने के लिए प्रधान मंत्री से लेकर मुख्य मंत्री तक से गोहा लगाई है मृतक रिजवान के परिजवान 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 के दाखिल नहीं किया है जिससे आरोपियों की गिरफतारी नहीं हो पाई है और वो खुले घूम रहे हैं बतादे चले कि 29 मार्च 2022 को रिजवान की प्रेमिका की घर संदिग्द परिस्तितियों में रिजवान का श्यव मिला था परिजनों ने रिजवान की प्रेमिका और उसके परिज़नों पर हत्या का आरोप लगा कर थानी में मुकद्मा पंजिकरत करवाया था इसको बला के मौर दिया अकरम के घर में मेरे बेटे की बाड़ी मिली और हम जब अफाया लिखाने गए तो दो दिनके बाद पहली बाद तो फाया लिखी गए अमरी और उसके बाद हम ठाने के चक्र लगाते रहे एस सो सामने में से यही कहा कि आपकी विवेशना हो रही है छ करना चाहेंगे सबसे पहले दरसल आपको बता दें यह मामला उन्तिस मार्च दो हजार बाइस का है खिरी था चेतर के मोहला जेखराय के रहने वाले रिजवान का सव उसकी प्रेमका के घर तंदिक पस्तितियों में बरामद हुआ था इसमें परजिनों ने तेहरीर देकर और आगे की कोशिश करेंगे तो यह हत्यकारण का मामला सामने आया है परिज्वान का आरोप लगा रहे हैं प्रेमका के घर से रिजवान का शव मिलता है उसके बाद प्रिद्ध माता-पिता म्याई के लिए दरदर भठकते वे नजर आ रहे हैं जैसिंगपुरा का मतुरा में प्रभारी मंतरी संदीप सिंग ने बाड़ प्रभावित छेत्र जैसिंगपुरा का निरिक्षड किया और बिरला मंदिर धर्मशाला में बने राहत कैम्प में रह रहे हैं लोगों को महिला किट और राशिन सामगरी किट का वित्रल भी किया साथी उन्हें आश्वासन दिया कि सरकार आप लोगों के प्रती गंभीर है आप लोगों को किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होने दी जाएगी जिसके बाद प्रभारी मंतरी संदीप सिंग और जुलाधिकारी पुलकित खरे ने वरिनवन परिक्रम मार्ग का अविलोकन किया और सावधानी बरतने के लिए निर्देशिद भी किया साथी जुलाधिकारी पुलकित खरे ने कई घाटों का भ्रमण किया और लोगों से समस्याई भी जानी इस पर लोगों ने जुलाधिकारी के अच्छे बंदोबस्त किये जाने पर उनकी प्रिशन साकी कि यमना जी के जलिस्तर में कल रात से गिरावाट आनी शुरू हो गई है और मधुरा के जो घाट है उनका निरिक्षन मेरे द्वारा भी करा गया बंगाली घाट से लेके विश्राम घाट तक अब घाटों के इधर जो सड़क है सड़क से पानी उतर चुका है और अभी भी मेरे अभी भी आपके माध्यम से यही अपील रहेगी लोगों से कि अगले 24 से 36 घंटे घाटों की तरफ ना आए क्योंकि धारा प्रवाब बहुत तेज है और सिल्ट भी वहां पे है घाटों पे जिससे कोई भी फिसल के कोई अन्हुनी यह घाट सा हो सकता है हम लोग लगा प्रशाशन और पुलिस इसमें देज़ा रख राइबरेली सरकार की मंशा अनुसार आज मनलायुक तो डॉक्टर रोशन जैकप की अद्यक्षोता में जनता दर्शन किया गया आयोजन आमजन की दयानिक जीवन से जुड़ी विभिन समस्याओं के लिए था जसमें बिजली पानी सड़क, प्रधानमंतरी, मुख्यमंतरी आवास, ज्वल्दिकासी, दैविया आपदा और सरजनिक भूमी पर अनाधिकरत कब्जा भूमी विवाद विभिन प्रकार की पेंशन सरजनिक वित्रट प्रणाली के मामलों की सुनवाई की गई और इस ख़बर पर हमारे साथ राई बरेली से समवादाता रवी शुरवास तब जुड़ चुके है, रवी जस तरह से आज जनता दर्वार लेगाए गया, जनता की समस्याओं को सुना गया, तो क्या कुछ देखने को मिला इस दौराद? जनता दर्वार में, जनता दर्शन में लोगों के मामलों की प्राई जिस तरह से आज राई बरेली से समदाता रवी शुरवे थे, तो जिस तरह से आज राई बरेली जनता दर्वार लगाया गया, जिसमें सरकार की द्वारा जो भी सुविधाय दी ज़ा रही है, उनको लेका जनता से जनकारी ली गए, उनसे ज़ाना गया, उनकी समस्याओं के बारे में नाओ के माखी थाना छेत्र मजखोरिया के मजरा ठो में नव विवाहिता कशव घर में कमरे के पंखे से लटका हुआ मिला, खेत से घर पहुँचे परिजनों ने शव लटका देखा तो घर में मातम पसर गया, मामला सदक उतवाली छेत्र के देवी खेडा गाओ का है, वहीं माईके पक्ष के लोगों ने हत्या कर्शव को लटकाने का अरोब लगाया है, माईके पक्ष के लोगों की ओर से तहरीर के आधार पर पॉलिस ने मुकदमा दर्ज कर जाच परताल शिरू कर दी है, उतर प्रदेशी खबरों में फिल हाल इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रही आची खबर